असलाम अलेकूम कैसे हैं आप लोग सब इन्शालला सब फैरेस होंगे अच्छा आज मैं बनाने जा रही हूं आलो के प्राठे यह बहुत ही मज़े को अपने स्टाइल से बना रही हूं यह मैंने आलो लिए तीन आलो उबले वे लिए हैं उबाल लिए तीन आलो को और मैंने है आधा कब जaking चक्तिक आख लिया है और मैंने लिया नवक तो पुरा मैदा भी ले सकते हैं आधा कब म्रेशय में आथा दून्गे अदर टी स्पून नमक आपने जयेके की हिसाब से रख लिगा और इसे कर दूंगे नमक मिलाने के बाद दोनों आटब को देखे दोनों आटो को नमक को मैरे मिक्स कर लिया है अब इसमें थोड़ा सा ओल मिलाएंगे एक टेबिल स्पून आईल और फिर हम इसे गून लेंगे थोड़ा-थोड़ा पाइन डालकर गुन लेंगे गुन लिया है तो इसमें थोड़ा से ओई लगा करके हम इसे साइट पर रख देंगे ये तीन पराथे इससे तयार हो जाएंगे देखें ये आलू है इन आलू को मैं कद्दू कश से कर लूँगी ताकि इसमें कोई गुठी ना रहा है कद्दू कश से करने में मकसद यही है कि इसमें कोई गुठी ना रहा है आलू मैं बहुत अच्छे से ये इसमें से हो जाएंगा जल्दी भी हो जाते हैं ये देखें कितने अच्छे से हो रही है इसी तरह मैं सारे आलू को कर लूँगी देखें मैंने आलू को इस तरह कद्दू कश कर लिया है अब इसमें मैं मसाले मिलाऊंगी और मिर्श भी थोड़ी कड़क हो जाएगी देखें प्यास भी ब्राउन हो चुकी है और मिर्च भी तला गई है इसे हम निकाल लेंगे तेल बिल्कुल छान के निकाल लेंगे हम अच्छा देखें मैंने यह आलू है यह प्यास मैंने निकाली है ब्राउन की भी प्यास और यह मिर्चे है मिर्चे भी थोड़ी प्राई हो कि आपने को पाद देगे सकत सी हो गई है यह भी हम इसमें डॉल लेंगे इस तरह करके आज से तोड़ कर डाल लेंगे देखे मैंने मिर्च इसमें तोड़ दिये क्योंकि तरने की वैसा खसता हो गई थी है ब्लकुछ टूट गई है और यह प्यास यह भी है तरने के वाज़ा इसे भी मैसमन डाल दूंगे यह हमारी अम्मी बनाती थी हम उसी तरीके से बनाते हैं आप लुग किस तरीके से बनाते हैं आप बताईएगा या कसूरी मेथी है यह आदी टेबिल स्पून डालेंगे रिर अ यह धनिया है यह दनिया तरी तैबिल स्पून है और यह हरी प्याज भी डालीगा तो इसके अजारता अच्छे और साएगा यह यह मैँने तेन टेबिल स्पून हरी प्याज लिए इसको बारिक काट लिया इन सब छीजों को मिला लेंगे यह देखें सबको हम अच्छी तरह मिला लेंगे बहुत अच्छा सा ही है भूरता टैप का त्यार हो जाएगा जो हम रोटी में फिल करेंगे यह देखें भूरता बन गया है अब हम चलते हैं पराठे में इसको फिल करके बनाएंगे अच्छा देखें पहले हम पेड़े हमने देखें देखें इसके हम तीन पेड़े बनाएंगे बराबर से हम बनाएंगे तीन पेड़े यह देखें मैंने तीन पेड़े बनाएंगे अब दो को हम हटाते हैं अब हम बनाते हैं इसका फोराठा लगाएंगे हम अब इसे बेलेंगे मैं इतनी बड़ी रोटी बेल लिए अब इस पे मैं डालूँगी यालो यालो इस पे पुरा फैला लूँगी है देखें मैंने इस पर आलू पुरा फैला लिया है मैं दो तरीके सापको बताऊंगी आपको जो तरीका अच्छा लगा आप उस तरीक से बनाईगा देखें यह आलू पैला लिया अब इसे हम इस तरह फोल्ड करेंगे इस तरह फोल्ड किया हलका हाथ रखना है और फ्रट जाएगा अब इसे हम इस पर थोड़ा सा हलका सा आईल लगाएंगे और इसे हम फोल्ड करेंगे इसे देखें इस तरह के फोल्ड हुआ है देखें इस तरह के फोल्ड हुआ है अब इसे हम सेंटर से काट लेंगे तेस छूरी लेनी है नहीं तो आप धागे से भी प्रॉसिस कर सकते हैं यह देखें यह इस तरह का होगा अब इसे हम बेल लेंगे एक तरीके से हुआ है कि हमने एक पेड़े से दो पराठे बनाए अब हम दूसरा तरीका जो बताएंगे उसमें एक पेड़े से एक पराठा बनेगा देखें इसे हम पराठा लगाएंगे दोने साइट से और इसे हम हलके हाथ से बेलेंगे देखें यह इस तरह का पराठा हुआ है कि इसे हम हटाते हैं है अच्छा देखें दूसरा तरीख यह यह है एह रेल तरीखा जो है भो यह है थोड़ा सामने यह प्लेड़े बड़ा किया प्लेश्म अब इसमें हम डालेंगे यालू रफिल कर देंगे यह देखें शब तरफ सम पकड़के शब तरफ सम पकड़के हमने इसका मूँ बन किया यही रियल तरीका है यह देखें इस बड़ा सा प्रेड़ा त्यार हो गया अब इसे हम बेल लेंगे देखें इस पे दोन तरफ पांटा लगा लिया मैंने और इसे हलके हाँ से बेले हुए ताकि यह आलू जो है बाहर ना है हाँ बेल को हलका रखना है मैं आपको दो तरीके कर बता रही हूं जिस तरीके साब को अच्छा लगा आप बना ले देखें मैं दो साइस के बना है दो बना है एक इस तरह के एक इस तरह के तो चले अब इसे हम प्राई करते है देखें सबसे पहले मियावला पाराथा तलते है अच्छा अब इसमें हम जी डालते है इसे प्राई करने के लिए यह देखें फिर इस पीसा पराठा आई है यह इसमें भी गी डालते है प्राइ करते है यह देखें कितना अच्छा सा फ्राइ हो गया यह प्राठा हमारा क्रिस्पी भी है बहुत अच्छा है कि मैंने इस तरह के पराठे बनाए यह इन पर आट हैं इन देखें कलियर वाले हैं आप जिस तरह से चाहें बनाएं बहुत अच्छे है बहुत मज़े के पराठा ही है आप इस जुरू ट्राइ कीजेगा और मुझे अपने कॉमेंट में बताइएगा कि में रेसिपी आपको कैसी लगी अपना बहुत ख्याल रखेगा अला हाफिज